Hello, welcome to Pratham IAS. तो आज इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jhansi ki rani का जन्म एनिवर्सरी के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि जो jhansi ki rani Lakshmibai जी थी उनकी बचपन का नाम क्या था और उनका नाम jhansi ki rani Lakshmibai क्यों पड़ा और क्या ऐसा रीज़न है कि आज भी जब अठारह सौ सत्तावन की you know first war of independence होता की बात होती है तो हम लोग वहाँ पे सबसे जो योद्धा थे वो एक महिला होकर के jhansi ki rani Lakshmibai जी को याद करते हैं हमेशा। तो कुछ यहाँ पे you know quotes है, जैसा आप देख रहे हैं कि आप हमेशा सुनते होंगे कि अपने हौसलों की एक कहानी बनाना हो सके तो खुद को jhansi ki rani बनाना। तो रीज़न क्या है कि आए दिन आप लोग देखते रहते हैं कि कुछ ऐसी घटना, जैसे अभी दिल्ली में आपको एक you know, a, couple थे और जो, अ, you know, a, boy था वो क्या किया कि लड़की को बहुत सारे you know parts में काट करके और फेंक दिया गया। तो यहाँ पे एक, एक आपको जो है ना सेल्फ आप बोल सकते हैं रिफ्लेक्शन की ज़रूरत है लड़कियों को कि अगर आप कोई पार्टिकुलर you know, अ, एक, एक कदम भी उठाते तो वहाँ पे आपको कम से कम एटलीस्ट अपने आप को सिक्योर करके रखना चाहिए। जैसे मैंने कल ही न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, ये चीज़ें आपको एक नेवी पर्सन था वो अपने वाइफ को जो है ना डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में काट करके फेंक दिया। अब, अब एक इतने मॉरल और, और एथिकल लोग होकर के अगर इस तरह के स्टेप्स लेती है then we need to you know reflect और री इंट्रोस्पेक्ट्स our self itself, ठीक है। तो हमें खुद को अपने अंदर जो ना महिलाओं को देखना पड़ेगा कि आप क्या कर रहे हो। तो कुछ और भी कोट है यहाँ पे देखते हैं कि मुर्दों में भी जान डाल दे उनकी ऐसी कहानी है, मुर्दों में भी जान डाल दे उनकी ऐसी कहानी है, वो कोई और नहीं jhansi ki rani है। तो हम लोग सुनते हैं इस तरह के कोट, ठीक है। और रिसेंटली जो है lakshmibai जी का जो है एक तरीके से बोल सकते हैं, अ, birthanniversary सेलिब्रेट किया गया। और आप यहाँ पे देख रहे हैं ये पीआईबी का आर्टिकल है। इवन प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि lakshmibai source of inspiration, source of inspiration, प्रेरणा की एक, एक ये बोल सकते हैं सोर्स है for her steadfast opposition to the colonial rule. मतलब जब आपको अपनी you know Prestige की बात आती है, जब आपको अपनी एक, एक सेल्फ बोल सकते हैं रूल और, और खुद की स्वतंत्रता की बात आती है, तो इसमें सबसे जीता जाता उदाहरण इतने दिनों बीतने के बाद भी lakshmibai जी को हम लोग याद करके करते हैं, ठीक है। तो देखेंगे इस पार्टिकुलर वीडियो में कि एक्चुअली में नीड क्या था, उनकी हिस्ट्री क्या है, ठीक है, और कोशिश करेंगे जानने की। तो देखिए सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की वॉर से पहले अगर हम उनकी बात करें कि उनका जन्म कब हुआ था, तो उन्नीस नवंबर अठारह सौ अट्ठाईस को बनारस के एक मराठी ब्राह्मण परिवार में उनका jhansi ki rani जी का जन्म हुआ था, ठीक है। और वो हमेशा से पराक्रम और साहस के लिए आज भी नारियों में याद किया जाते हैं, ठीक है।
और अठारह में उनको हम एक तरीके से और भी बहुत ज़्यादा लीडर थे, जैसे Tantiatope हो गए, nanasaheb हो गए, ये सब सब बहुत बड़े बड़े लीडर हुआ करते थे। बट इनको ही हम क्यों याद करते हैं? रीजन है कि she was a brave women जिन्होंने हमारी कंटिजेंट को, जो ब्रिटिश के मूवमेंट को रोकने का अंतिम सांस तक you know एक तरीके से बोल सकते हैं, लड़ाई की, और इसीलिए हम उन्हें नमन करते हैं इस चीज़ को, ठीक है। और जो अठारह सौ सत्तावन की वॉर है उसे हम FIRST WAR OF INDEPENDENCE भी बोलते हैं। और जब उनकी डेथ हुई अठारह सौ अंठावन में, तब तक वो लड़ते रहे। तो जैसे अठारह सौ अट्ठाईस में उनका जन्म हुआ था बनारस में, उन्हें शुरू में क्या बोलते थे तो मणिकर्णिका तांबे करके उनका नाम था। फिर वो गांव में ही पढ़े, फिर वहीं you know एक तरीके से शूटिंग, फेंसिंग, मलखम्ब, आपको पता है मलखम्ब एक तरीके का जो है ना, आ, पोल वॉल्ट वाला जो है ना सिचुएशन होता है, जहाँ पे लोग कुश्ती के तरफ पोल पे जो है ना तेल लगा होता है उस पार्टिकुलर पोल में, आप बोल सकते हैं। फिर हॉर्समैनशिप, घुड़सवारी में भी बहुत वो फेमस थी। लेकिन इसी बीच क्या हुआ कि उनकी शादी GangadharRao नवलकर, जो उस टाइम पे महाराजा थे एक तरह से jhansi के, उनके साथ 1842 में शादी कर दिया गया। और उस टाइम पे वो जो है ना केवल 12 साल के थे। 1851 में उन्होंने एक लड़के को जन्म दिया, बट वो सर्वाइव नहीं कर पाया क्योंकि, और 4 महीने बाद उस बच्चे का मौत हो गया। तो उन्होंने क्या किया कि जो GangadharRao नवलकर के you know cousin सन थे, मतलब उनके भाई के जो बेटे थे ना AnnadRao, उनको एक तरीके से गोद ले लिया और उनका नाम नामकरण करके दामोदर रख दिया। और जैसे ही उन्होंने AnnadRao या दामोदर को अडॉप्ट किया, वैसे ही महाराजा जो थे GangadharRao, उनको कुछ बीमारी होने के कारण से अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मौत हो गई। और इधर अंग्रेज जो है ना बिल्कुल जो उनकी कुछ नीतियां हैं, जैसे मैं आपको आगे एक क्वेश्चन में अभी जस्ट देने वाला हूं कि आप बताइए यहाँ पे, जैसे यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपका कि अंडर which system और settlement the Indian states lost their right to foreign affairs and defence, doctrinesofLapse, subsidiary alliance, permanent settlement and dyarchy system. तो आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो हम कहाँ पे थे, हम ये बोल रहे थे कि जैसे ही AnnadRao को lakshmibai ने अपने बेटे के डेथ के बाद गोद लिया, वैसे ही राजा जो थे GangadharRao नवलकर जी, उनका भी डेथ हो गया। और फिर अब सारी जिम्मेदारी एक तरीके से बोल सकते हैं पूरी jhansi ki rani पे आ गई कि अब इस इतने बड़े you know territory को या आप बोल सकते हैं, अ, राज्य को कौन संभालेगा। तो और इधर ईस्ट इंडिया कंपनी जो है ना इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहता था कि महाराजा के डेथ के बाद जो doctrinesofLapse होती है, जिसके अंतर्गत ये एक ब्रिटिश का चलाया हुआ सिस्टम था, जिसके अंतर्गत ऐसा बोला जाता था कि अगर कोई भी स्टेट, चाहे वो प्रिंसलरी है, ठीक है, चाहे वो डायरेक्ट कंट्रोल में है या इनडायरेक्ट कंट्रोल में है कंपनी के अंदर, और रूलर के पास कोई लीगल मेल नहीं है, मतलब उनके पास कोई अपना बेटा नहीं है लीगल जो कि नया राजा बनेगा, तो उसको अंग्रेज या कंपनी क्या करेगा, एनेक्स कर लेगा। एनेक्स करने का मतलब कब्जा कर लेगा, ठीक है। और ये सब चीज़ें सुन करके lakshmibai गुस्सा गई। वो बोल, उनका एक, एक आपने नाम भी सुना होगा, जैसे मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, वो बोलते थे कि मैं अपनी jhansi नहीं दूंगी। तो इस टाइप का सिचुएशन उनके अंदर मतलब जाग गया था कि वो अपनी jhansi देना नहीं चाहते थे। और इस चीज़ को सुन करके ये जो डिस्प्लीज आया था, मतलब जो एक तरीके से, अ, दुख देने वाली बातें, जो एक इनजस्टिस वाली बातें जो है ना, एक तरीके से रानी को बहुत ज़्यादा एकदम प्रभावित किया। और उन्होंने खुद कोर्ट ऑफ लंदन में इसकी अपील की, लेकिन इस चीज़ को अंग्रेज जी हुकूमत या कंपनी बोल सकते हैं, उन्होंने नकार दिया। और ब्रिटिशर्स का जो प्लान था टू एनेक्स jhansi, वो एक तरीके से जो है ना चलने लगा, ठीक है। और, और ब्रिटिशर्स चाहता था कि भाई तुम jhansi दे दो मुझे, यहाँ पे जो you know fort है ग्वाल-, gwalior की वो मुझे दे दो, और मैं तुम्हें साठ हज़ार रुपये उस समय में साल में पेंशन दूंगा, और, और फिर जो है ना आप फो-, फोर्ट को सदा सदा के लिए छोड़ दो। लेकिन वो खुद जो है ना डोमिनियन ऑफ jhansi को छोड़ना नहीं चाहते थे। और इस चीज़ के लिए उन्होंने क्या बनाया, एक आर्मी बनाई, किसके, तो ब्रिटिश के रिवेलियंस के साथ मिल करके। इवन उसमें महिलाएं भी बहुत ज़्यादा थी। और उनको मदद करने के लिए उस टाइम पे जो आप बोल सकते हैं, अ, ब्रिटिशर्स दूसरे you know territory को जो कम जा चुके थे, स्पेशली आप बोल सकते हो you know जो Tantiatope और nanasaheb हुआ करते थे मराठा एम्पायर में, उनको तो उन लोगों ने भी क्या किया, क्योंकि उन लोगों को के टेरिटरी को तो ऑलरेडी ब्रिटिश हरा चुके थे, you know annex कर लिए थे। तो ये लोग जब भाग करके इधर आए तो jhansi में इन लोगों ने देखा कि एक महिलाएं बहुत जोर शोर से लड़ रही है, तो इन लोगों ने भी क्या किया, jhansi ki rani को मदद किया। और एक फायर्स वॉर हुआ जब ब्रिटिश आर्मी इंटर्ड कर गया jhansi में। Rani Lakshmi Bai जो है ना अपने बेटे damodarRao मतलब AnnadRao को अपने पीठ पे बांधा और बहुत ब्रेवरी बहादुरता के साथ जो है ना अपने दोनों तलवार से दोनों हाथ में रख करके लड़ाई किया और अंततः अपनी प्राण की आहुति दे दी। जून सत्रह उन्नीस सौ अंठावन को jhansi ki rani जी का एक तरीके से बोल सकते हैं वो शहीद हो गए और इंडिया की जो एक फ्रीडम मूवमेंट थी उसके बाद से जो है ना आप बोल सकते हो जो पूरा भारत है इस पे अंग्रेजी हुकूमत अब राज करने लगा। और आज भी देखिएगा तो Rani Lakshmi Bai जी के याद में जो है ना एक टॉम्ब बनाया गया है फूलबाग एरिया ऑफ gwalior, जहाँ पे हम लोग जो है ना उन्हें आज भी जो है उसी श्रद्धा और सुमन के साथ याद करते हैं, ठीक है। तो ये एक प्रेरणादायी फिगर है, ना कि केवल महिलाओं के लिए बल्कि एक warrior के लिए कि आप एक क्रिटिकल समय में जब आपको कोई कुछ नज़र नहीं आता तो उस टाइम पे आपको किस तरीके से वैलेंटली लड़ना चाहिए, ये सारी चीज़ें उनके पर्सनालिटी में हमें दिखता है। अब चलते हैं हम अपने एमसीक्यू की तरफ। तो देखिए इसका आंसर होगा आपका सब्सिडरी अलायंस। आप यहाँ पे क्लियरली देख रहे हैं सब्सिडरी अलायंस, जिसको हम एक तरीके से नॉन इंटरवेंशन पॉलिसी हुआ करता था, और लॉर्ड वेल्सले ने इसको गवर्नर ऑफ जनरल के तहत रहते हुए सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच तक इसको एक तरीके से बोल सकते हैं लागू किया था, ठीक है। बट सबसे पहले अगर देखोगे तो मार्क्विस डुप्लेक्स जो फ्रेंच गवर्नर थे उन्होंने इसको फर्स्ट टाइम यूज किया, और इसमें नवाब ऑफ अवध, निजाम ऑफ हैदराबाद, ये सब जो है ना, तो आप यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स लिए। फिर देखिए doctrinesofLapse जो अठारह सौ उनसठ में जो नो ब्रिटिश राज में अबेंडन कर दिया गया, और ये एनेक्सेशन पॉलिसी इंट्रोड्यूस किया गया था ब्रिटिश इंडियन कंपनी के द्वारा। बट सबसे पहले यूज किसने किया तो लॉर्ड Dulhoussie. और यही doctrinesofLapse के तहत जो ना आप देख रहे हैं अठारह सौ सत्तावन में जो ये युद्ध हुआ था स्पेशली Rani Lakshmi Bai के साथ, वहाँ पे यही लागू होने वाला था, ठीक है। तो ये सारी यहाँ पे कुछ you know extra information है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, पॉज करके आप सबको देख सकते हो, ठीक है। और doctrinesofLapse को लॉर्ड कैनिंग ने विड्रॉ कर दिया था, ठीक है। फिर आपको परमानेंट सेटलमेंट आया, ये लॉर्ड कॉर्नवालिस लेकर के आए थे, और इसको जमींदारी सिस्टम भी बोलते हैं, ठीक है, जो बंगाल, बिहार, उड़ीसा उस टाइम पे जो है खूब चलता था, और नॉर्दर्न मद्रास प्रेसिडेंसी में भी इस चीज़ों को लगाया गया था, इवन वाराणसी में भी। तो उम्मीद करते हैं सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to hit the bell icon, ताकि आपको सही समय पे हमारी नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so.